हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Bhindi masala रेसिपी। तो इसके लिए मैंने आधा किलो भिंडी को काट ली हूँ धो करके और फिर एक प्याज लिया है, चार से पाँच कली लहसुन के, पाँच से छः हरी मिर्च कटी हुई ली हूँ मैं। मैंने गैस ऑन करके उस पर कढ़ाई गर्म होने के लिए चढ़ा दी थी। इसके बाद मैं उसमें डाली हूँ चार से पाँच चम्मच सरसों तेल और उसके बाद उसमें डालेंगे कटे हुए भिंडी फ्राई करने के लिए। इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। तो देखिए हमारा भिंडी फ्राई हो गया है। अब हम इसे एक अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। इसके बाद मैं उसी कढ़ाई में डालूँगी तीन से चार चम्मच सरसों तेल। उसमें डालूँगी थोड़ा जीरा, दो तेज़पत्ता और इसे हल्का गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। उसके बाद मैं उसमें डालूँगी बारीक कटी हुई लहसुन और इसे भी मैं गो, हल्का गोल्डन होने तक फ्राई करूँगी। तो देखिए हमारा लहसुन गोल्डन हो गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे कटे हुए हरे मिर्च और उसके बाद कटे हुए प्याज को ऐड करूँगी मैं इसमें और इसे भी मैं गोल्डन होने तक फ्राई करूँगी। तब तक मैंने दो टमाटर को धो करके काट ली हूँ बारीक और इधर प्याज भी बिल्कुल गोल्डन हो ही गया है। अब इसके बाद हम इसमें कटे हुए वो टमाटर ऐड करेंगे। मैंने इसमें टमाटर ऐड कर दिया है। अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। मैंने यहाँ पे लिया है आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच एवरेस्ट किचन किंग मसाला और स्वाद अनुसार नमक। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसे एक से दो मिनट तक हम फ्राई करेंगे। अब इसके बाद इसमें हम फ्राई की हुई भिंडी को डाल देंगे और गैस का फ्लेम लो ही रहने देंगे ताकि इसको अच्छे से हम मिला लें। और इसे अब मिलाने के बाद हम इसे एक प्लेट से ढक करके फ्राई करेंगे और गैस का फ्लेम लो ही रहने दीजिएगा। तो चलिए मैं इसे ढक देती हूँ। दो से तीन मिनट बाद हम इसे प्लेट को हटाएँगे और इसके बाद फिर से इसको एक बार चलाएँगे ताकि ये नीचे से जले नहीं और मछा, मसा, जले नहीं और सारे मसाले अच्छे से फ्राई हो जाएँ। तो चलिए हमारा Bhindi masala बनके तैयार हो गया है। हम इसे एक बाउल में सर्व कर लेते हैं। Thank you for watching.